हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने सिस्टम में, मतलब लैपटॉप या डेस्कटॉप में कौन नाम का फोल्डर कैसे बना सकते हैं। वैसे इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी ये एक ऐसा Interestingfact है जो ज़्यादातर लोगों को नहीं आता है, ठीक है। तो हम अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में C O N, C O N कौन नाम का फोल्डर नहीं बना सकते हैं। अगर हम कौन नाम का फोल्डर बनाने की कोशिश करेंगे, आप किसी भी न्यू फोल्डर को क्रिएट करना, उसमें उसका नाम डालना कौन, सी ओ एन। अगर आप कौन नाम डालोगे तो उसमें एक एरर जनरेट होगी और फोल्डर का नेम कौन नहीं डलेगा। ये हम आपको ट्राई करके दिखाते हैं। जैसे कि ये देखो, हम डेस्कटॉप की साइड पे, ए, लैपटॉप की साइड पे आ चुके हैं स्क्रीन पे। ये देखिए, हम आपको दिखाते हैं। न्यू के ऑप्शन पे गए, फोल्डर के ऑप्शन पे, ठीक, ये हमारा फोल्डर आ गया। इसमें हम डालेंगे सी ओ एन, ठीक है। तो ये देखिए, कौन नाम के फोल्डर हम जनरेट नहीं कर सकते हैं। कौन नाम के फोल्डर बनाने के लिए हमको ये एक एरर जनरेट होता है, the specified device is invalid, ठीक है। ये नाम वो एक्सेप्ट नहीं करता है, ओके। आप कौन नाम के अलावा कुछ भी डालोगे वो एक्सेप्ट करेगा, लेकिन अगर आप सी ओ एन कौन डालोगे तो एक्सेप्ट नहीं करेगा। लेकिन इसको भी डालने का और कौन नाम का फोल्डर बनाने का भी एक तरीका होता है। अगर आप चाहे तो इसको बना सकते हैं, ठीक। ये क्यों नहीं होता है, ठीक है, ये आपको जानना चाहिए कि ये क्यों नहीं होता है, ठीक है। तो हम आपको वही आपको बताने वाले हैं कि ये बनता कैसे, ठीक है। आपको पहले बिल्कुल स्पेस खाली छोड़ देना है, उसके बाद आपको प्रेस करना है अल्ट टू फाइव फाइव, ठीक है। उसके बाद ये लिखेगा नहीं, उसके बाद छोड़ देना है, ठीक। फिर उसके बाद आपको सी ओ एन कौन डालना है, एंटर करना है, ठीक है। ये देखिए आपका कौन नाम का फोल्डर क्रिएट हो चुका है, ठीक। इसके बाद हाँ जी, तो आपका कौन नाम का फोल्डर क्रिएट हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि हम इस फोल्डर को हाइड करना चाहें या फिर बिना नाम का भी फोल्डर बनाया जा सकता है, ठीक है। अगर आप बिना नाम का फोल्डर या फिर हाइड करने वाला फोल्डर, मतलब आपका फोल्डर दिखाई नहीं देगा, अगर आपने अपने फोल्डर को बिना नाम का और हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए कमेंट में ज़रूर लिखिए पार्ट टू, और आपको हाइड करने वाला ऑप्शन और बिना नाम का फोल्डर आपको पार्ट टू में मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।